हेलो स्टुटेंट्स आज हम करेंगे इन्वर्स ओप मैट्रिक्स वाई एलिमेंटरी ओप्रेशन पहले हमने करना था कि रोग की ओप्रेशन लगाये थे अब हम करेंगे कॉलम की उपर कैसे ओप्रेशन लगाने आपके पास कोई यह मैट्रिक्स है अगर एक की लेफ्ट पर लेते हैं 1001 इस पे हम क्या लगाएंगे कॉलम उपरेशन लगाये सारे के सारे क्या लगेंगे कॉलम उपरेशन गेन है example number आपकी 24, एक कोई matrix है, 0, 1, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 1 जितना आपके पास ए matrix, जितना भी उसका order है, उतना ही आप identity matrix का लेके चलोगे इसमें rows कितनी है, 3, columns कितनी है, 3 साफ क लेके चलोगे, 3 rows, 3 columns के, एकी left swide पर हें, तो हम क्या लगा रहें, इसके उपर, सारे के सारे row operations लगेंगी, अगर हम इसपर, क्या लेके चलते हैं, right side पर के चलते हैं, तो सारे के सारे column, operations लगी, जो operation आप इसके उपर लगाओगी इस matrix के उपर वो इस एम operation आप identity matrix के उपर लगा दे जाओगे लगाने के बाद आपकी जो left side है वो आपकी identity में convert हो जाएगी और इतर आपके पास एक नया matrix त्यार हो जाएगा तो इसी बेस पे आपने questions करने हैं